पंचशील समझौता किसके मध्य हुआ था? पंचशील समझौता किसके मध्य हुआ था? भारत और श्रीलंका, भारत और चीन, भारत और नेपाल और पाकिस्तान या फिर इंडिया और पाकिस्तान। तो करेक्ट आंसर दोस्तों बनेगा भारत और चीन के मध्य जो कि पंचशील समझौता हुआ था। आप लोग याद रखेंगे ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेकंड की गोदान पुस्तक के लेखक कौन है? गोदान पुस्तक के लेखक कौन है? आपको इसका आंसर करना है। गोदान पुस्तक के लेखक कौन है? वाल्मीकि, मुंशी प्रेमचंद्र, तुलसीदास या फिर रामधारी सिंह दिनकर या फिर रामधारी सिंह दिनकर। सभी दोस्तों आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग सेशन को लाइक शेयर करते रहेगा। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों करेक्ट आंसर इसका क्या होगा आपका? मुंशी प्रेमचंद, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन की आर्म्ड फोर्सेस मेडिकल कॉलेज कहाँ पे स्थित है? आर्म्ड फोर्सेस मेडिकल कॉलेज कहाँ पे स्थित है? दिल्ली, मुंबई, पुणे या फिर लखनऊ या फिर लखनऊ। इसका करेक्ट आंसर क्या होने वाला है? तो करेक्ट आंसर इसका बनेगा पुणे, जो कि आपका कहाँ पड़ता है? पुणे, जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है। महाराष्ट्र में आपका पड़ता है, आप लोग याद रखेंगे महाराष्ट्र में जो कि पड़ता है क्या आपका? पुणे, जो कि आपका ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा आपका। आर्म्ड फोर्स मेडिकल कॉलेज जो कि आपका पुणे में पड़ता है। अगले बढ़ते हैं क्वेश्चन तरफ। पंचमहल कहाँ पे स्थित है? पंचमहल कहाँ पे स्थित है? हैदराबाद, दिल्ली, जयपुर या फिर फतेहपुर सीकरी या फिर फतेहपुर सीकरी। आपको इसका आंसर करना है। पंचली पंचमहल कहाँ पे स्थित है? तो करेक्ट आंसर बनेगा आपका यहाँ पे फतेहपुर सीकरी, ऑप्शन जो कि आपका डी करेक्ट आंसर होगा। पंचमहल जो कि फतेहपुर सीकरी में स्थित है। अगला क्वेश्चन है आपका कि भारत में गुलाम वंश की स्थापना किसने की थी? भारत में गुलाम वंश की स्थापना किसने की थी? आप लोग इसका आंसर करने वाले हैं। क्वेश्चन ऑप्शन ए है Akbar, B Shahjahan, C Razia Sultan, D आपका कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक। तो करेक्ट आंसर बनेगा आपका कुतुबुद्दीन ऐबक ने, जो कि ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। गुलाम वंश का संस्थापक किसे माना जाता है? तो कुतुबुद्दीन ऐबक को माना जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन तरफ। दिसपुर किस नदी के किनारे स्थित है? दिसपुर किस नदी के किनारे स्थित है? यमुना, कोसी, गंगा या फिर ब्रह्मपुत्र या फिर ब्रह्मपुत्र। आप सभी को पता होगा दोस्तों असम की राजधानी क्या है? असम की राजधानी जो कि आपकी क्या है? दिसपुर। असम की राजधानी दिसपुर है, जो कि दिसपुर जिसको किस नदी के किनारे स्थित है? तो राइट आंसर होगा ब्रह्मपुत्र नदी किनारे, ऑप्शन जो कि डी करेक्ट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि महाराणा प्रताप का संबंध किस राज्य से था? महाराणा प्रताप का संबंध किस राज्य से था? उत्तराखंड, सिक्किम, मेवाड़, दिल्ली। उस समय तो उत्तराखंड था भी नहीं, उत्तराखंड जो कि आपका पहले क्या था? यूपी था, यूपी में था जो कि आपका। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? मेवाड़ आपका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन सी। ऑप्शन सी आपका महाराणा प्रताप का संबंध मेवाड़ से था, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था? प्रथम प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था? 1917, 1916, 1915 या 1942 या फिर 1942। आप लोग इसका करेक्ट आंसर क्या करने वाले हैं? तो करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा?
आप लोग इसका कमेंट बॉक्स में आंसर करिएगा। आप लोग इसका कमेंट बॉक्स में आंसर करिएगा। तो राइट आंसर होगा उन्नीस सौ उन्नीस सौ जो कि आपका चौदह से दोस्तों उन्नीस सौ अठारह तक चला था। उन्नीस सौ अठारह तक जो कि आपका क्या चला था, प्रथम विश्व युद्ध चला था। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर यहाँ पे दोस्तों क्या होगा, यहाँ पे ऑप्शन में तो है ही नहीं, यहाँ पे चौदह से पंद्रह है, तो यहाँ पे ऑप्शन ई आप लोग ऐड कर लेंगे, इनमें से कोई नहीं, इनमें से नन ऑफ these कर लेंगे, नन ऑफ these जो कि आप कर लेंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, तो उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह तक आपका प्रथम विश्व युद्ध चला था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी के समाधि स्थल को किस नाम से जाना जाता है? इंदिरा गांधी के समाधि स्थल को किस नाम से जाना जाता है? किस नाम से जाना जाता है? वीरभूमि, जो कि आपकी राजीव गांधी जी की है, राजीव गांधी जी की है, आप लोग याद रखेंगे। विजय घाट, शक्ति शक्ति स्थल या फिर शक्ति शांतिवन या फिर शांतिवन। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? राइट आंसर होगा आपका शक्ति स्थल, जो कि आपका ऑप्शन सी जो कि करेक्ट होगा। शक्ति स्थल जो कि इंदिरा गांधी जी की समाधि स्थल का नाम है। अगले बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन तरफ। कालिदास पुरस्कार किससे संबंधित है? कालिदास पुरस्कार किससे संबंधित है? साइंस, चिकित्सा, ट्रीटमेंट, आर्ट और अभिनय, आर्ट एंड कल्चर यानी कि एक्टिंग यानी कि आर्ट और आप अभिनय आपका none of these, none of these. तो करेक्ट आंसर है कालिदास जो कि आपका पुरस्कार किससे संबंधित है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा आर्ट और अभिनय, कला और अभिनय से संबंधित, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों है, कालीबंगा किस राज्य में स्थित है? कालीबंगा किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या फिर राजस्थान, या फिर राजस्थान। तो करेक्ट आंसर आपका बनेगा आपका राजस्थान, ऑप्शन डी, कालीबंगा जो कि आपके राजस्थान में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, आर्य समाज की स्थापना किस वर्ष हुई थी? आर्य समाज की स्थापना किस वर्ष हुई थी? अठारह सौ एक में, अठारह सौ अट्ठासी, अठारह सौ पचहत्तर या उन्नीस सौ पाँच या फिर उन्नीस सौ पाँच। तो आर्य समाज की स्थापना दोस्तों कब हुई थी? अठारह सौ, अठारह सौ आपका पचहत्तर करेक्ट आंसर होगा। अठारह सौ पचहत्तर में आर्य समाज की स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन है कि श्वेत क्रांति का संबंध तो कि आपका किससे है? श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? मछली उत्पादन से, दुग्ध उत्पादन से, आपका आलू उत्पादन से या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी, क्या होगा आपका? दुग्ध उत्पादन यानी कि दूध उत्पादन से जो कि आपका क्या होगा, श्वेत क्रांति संबंधित है, सफ़ेद क्रांति। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पंद्रह सौ उनतालीस के चौसा के युद्ध में शेर शाह सूरी ने किसको हराया था? शेर शाह सूरी ने किसको हराया था? बाबर को, जहांगीर, हुमायूं या फिर अकबर को, या फिर अकबर को। इसका करेक्ट आंसर दोस्तों बनेगा आपका हुमायूं को, जो कि आपका करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी क्या होगा, जो कि पंद्रह सौ उनतालीस के चौसा के युद्ध में शेर शाह सूरी ने जो कि आपको हुमायूं को हराया था, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अगला सेशन है आपका साइंस का। तो क्या है आपका रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? रेमन मैग्सेसे पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ अट्ठासी, उन्नीस सौ सत्तावन या फिर उन्नीस सौ इकहत्तर? उन्नीस सौ इकहत्तर। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका?
उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ सत्तावन में जो कि आपके रेमन मैग्सेसे पुरस्कार की जो कि आपकी स्थापना हुई थी। और बात करें जो कि आपका सबसे पहले किसको मिला था, तो किसको मिला था? विनोबा भावे को जो कि मिला दिया गया था। कब दिया दिया गया था? तो उन्नीस सौ अट्ठावन में आप लोग याद रखेंगे विनोबा भावे को जो प्रथम भारतीय थी, उनको भारतीय थे तो उनको मिला था कब? तो उन्नीस सौ अट्ठावन में मिला था। अगला क्वेश्चन है आपका कि दूषित जल में कौन सी बीमारी फैलती है? दूषित जल से जो कि कौन सी बीमारी फैलती है? एड्स, प्लेग, टीबी या फिर कॉलरा, या फिर कॉलरा। तो दूषित जल से दोस्तों कौन सी बीमारी फैलती है? कॉलरा, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। हैजा जो कि आप लोग जानते हैं, हैजा जो कि आपका फैलता है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनसंख्या संबंधित अध्ययन को क्या कहा जाता है? जनसंख्या अध्ययन संबंधित संबंधित अध्ययन को क्या कहा जाता है? एपीकल्चर, डर्मेटोलॉजी, डेमो डेमोग्राफी या फिर इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो जनसंख्या संबंधित अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो आप लोग यहाँ पे याद रखेंगे कि आपका डेमोग्राफी कहा जाता है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन है कि डायन किसकी इकाई है? डायन किसकी इकाई है? त्वरण की, बल की, द्रव्यमान की या फिर इनमें से कोई नहीं, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर दोस्तों अठारह का बनेगा फोर्थ, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। डायन जो कि आपके बल की इकाई है। अगला क्वेश्चन है कि अमोनिया, अमोनिया को यूरिया में कौन बदलता है? अमोनिया को यूरिया में कौन बदलता है? Who convert ammonia into urea? गुर्दे, फेफड़े, यकृत या फिर आपका आमाशय, किडनी, लंग्स, लीवर या फिर स्टोमच। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा आपका? तो ये आपका बनेगा यकृत। यकृत बोले तो आपका लीवर जो कि आपका क्या करता है, जो कि आपके you ammonia को यूरिया में बदलने का कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है कि मेंडल, मेंडल ने किस नियम का प्रतिपादन किया था? मेंडल ने मेंडल ने किस नियम का प्रतिपादन किया था? उत्परिवर्तन का नियम, ओम का नियम, अनुवांशिकता का नियम या इनमें से कोई नहीं। सिंपल सा दोस्तों क्वेश्चन, लेकिन आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो करेक्ट आंसर होगा अनुवांशिकता का, लॉ ऑफ हेरिडिटी आपका ऑप्शन जो कि करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। आपका अनुवांशिकता का नियम दिया था मेंडल ने, मेंडल ने जो कि आपका अनुवांशिकता का नियम दिया था। अगला क्वेश्चन है आपका कि सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? आठ मिनट पच्चीस सेकेंड, नौ मिनट अठारह सेकेंड, आठ मिनट सोलह सेकेंड या फिर दस मिनट, या फिर दस मिनट आपको एग्जैक्ट बताना है, एग्जैक्ट को आपका इसका आंसर बताना है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का राइट मिनट होगा आठ मिनट जो कि सोलह सेकेंड, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि सिगरेट लाइटर में डैश गैस होती है। सिगरेट लाइटर में कौन सी गैस होती है? मीथेन, ब्यूटेन, प्रोपेन या फिर कार्बन, या फिर कार्बन। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? ब्यूटेन, ऑप्शन बी। सभी को पता होगा दोस्तों को कि आपकी सिगरेट लाइटर गैस में जो कि आपकी क्या होती है, तो ब्यूटेन जो कि गैस भरी होती है, ऑप्शन सी आप लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे दूध का पीएच मान कितना होता है? दूध का पीएच मान कितना होता है? Eight point seven, six point nine, six point four या फिर eight point eight. Eight point eight. तो करेक्ट आंसर आपका बनेगा आपका सिक्स पॉइंट फोर। यहाँ पे सिक्स पॉइंट फोर दोस्तों कहीं या कहीं आपको सिक्स से लेकर आपका सिक्स पॉइंट फोर तक देखने को मिल जाएगा। तो आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? हाँ, ऑप्शन जो कि सिक्स पॉइंट फोर, कहीं पे आपका यहाँ पे आंसर ना ये होके आपका आपको सिक्स दिया जाए तो वो भी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि चेचक के टीके का आविष्कार किसने किया था? चेचक के टीके का आविष्कार किसने किया था? Madame Curie, Edward Jenner, Robert Koch या फिर इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं मेरे मित्रों। तो करेक्ट आंसर बनेगा एडवर्ड जेनर, यानी कि आपका ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। चेचक के टीके की खोज जो कि आविष्कार किसने किया था? एडवर्ड जेनर ने किया था। अगला क्वेश्चन है कि सोडा वाटर का सोडा वाटर व सॉफ्ट ड्रिंक के लिए प्रयुक्त होता है। सोडा वाटर व सॉफ्ट ड्रिंक के लिए क्या प्रयोग किया था? C O two, O two, O three या फिर H two O, H two O. तो राइट आंसर क्या होगा? C O two, C O two आपका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन जो कि ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है आपका, पत्तियों का पीला रंग किसके कारण होता है? पत्तियों का पीला रंग किसके कारण होता है? कैप्सेसिन के, केरोटीन, क्लोरोफिल या फिर इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर बनेगा केरोटीन का, जो कि ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। केरोटीन के कारण जो कि आपका क्या होता है, पत्तियों का रंग पीला जो कि हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हाँ कि मछली के हृदय में कितने चैम्बर होते हैं, कितने कोष्ठ यानी कितने कक्ष होते हैं, आपको इसका आंसर करना है। मछली के हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? दो, एक, तीन या फिर चार। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा आपका? दो कक्ष होते हैं, दो कक्ष होते हैं। अगर आपसे बात की जाए तो मानव के तो कितने होते हैं? चार कक्ष होते हैं। मानव के हृदय में कितने होते हैं? चार कक्ष होते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि नहीं है? कौन सी ग्रंथि नहीं है? यकृत, अग्नाशय, जठर या फिर आपका थायराइड, या फिर थायराइड। तो दोस्तों क्या है? जठर आपका यहाँ पे क्या है? रस है आपका, जठर आपका रस है, लेकिन यकृत, अग्नाशय आपका थायराइड ग्रंथि है, लेकिन आपका जठर रस जो कि आपका रस है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सेरिब्रम किससे संबंधित है? सेरिब्रम किससे संबंधित है? हृदय से, दिमाग से, हड्डी से या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो सभी को पता होगा आपका ब्रेन से, यानी कि ऑप्शन जो कि बी करेक्ट आंसर होगा, दिमाग से जो कि आपका सेरिब्रम संबंधित है। अगला क्वेश्चन है आपका, डिप्थीरिया कौन से अंग को प्रभावित करता है? डिप्थीरिया कौन से अंग को प्रभावित करता है? गला को, फेफड़ा को, यकृत या फिर हृदय को, या फिर हृदय को। तो करेक्ट आंसर इसका आप लोग होमवर्क में करेंगे, होमवर्क में ऑफलाइन कमेंट करके बताएंगे आपको वीडियो कैसी लगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अभी तक हमारे दोस्तों को अपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। चलिए फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।